Hello and welcome to Telly Talkies. दोस्तों, बिग बॉस सीजन 16 के घर के अंदर आखिर क्यों अर्चना अब तोड़ने पर आ चुकी हैं priyanka और ankit के प्यार को, दे रही हैं दोनों को बद्दुआ। लेकिन इस बार ankit भी नहीं रहे चुप। ankit ने दिया करारा जवाब, मुंह तोड़ दिया पूरी तरह से। यहाँ पर ankit ने Archana का क्या कुछ किया है, चलिए हम आपको बताएंगे इस रिपोर्ट में Telly Talkies की। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाएं। bigg Boss के घर के अंदर हालत कुछ ऐसी है कि अर्चना पूरी तरह से चिढ़ चुकी है अब अपनी ही दोस्त से, यानी कि priyanka से। तभी तो priyanka को और ankit को अलग होने की बद्दुआएं देने लगती है। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें कि bigg Boss के घर के अंदर अर्चना किचन एरिया में होती है और ankit और priyanka भी वहीं पर आ जाते हैं। ऐसे में अर्चना ये कहती हुई नजर आती है कि तुम दोनों कभी भी एक हो ही नहीं सकते, तुम दोनों कभी भी साथ नहीं होंगे। ऐसे में ankit कहता है तुझसे किसी ने पूछा, जिसके बाद अर्चना कहती है अरे तुम लोगों का तो रिश्ता झूठा है झूठा, और इससे शादी करके इसका साथ देकर तू क्यों अपनी जिंदगी बर्बाद कर रहा, ये तो खाना तक किसी को पेट भरकर नहीं खिला सकती, तेरे घर वालों को तो भूखा मार देगी, ये बहुत ही तेज है। ऐसे में ankit ने अर्चना को कहा कि तू अपना मुंह बंद कर, मुझे क्या करना है और क्या नहीं वो मैं और priyanka जानते हैं। बात सिर्फ इतनी सी थी कि अर्चना को मिर्ची लग गई थी क्योंकि शालीन ने अपनी आधी ब्रेड priyanka को और ankit को दे दी और उसके बदले priyanka ने उसको एवोकाडो दे दिया। और ये बात अर्चना को हजम नहीं हुई कि भाई क्यों priyanka को ब्रेड मिली, और इसीलिए priyanka ने फिर कहा कोई बात नहीं अर्चना, तू बहुत ही भूखी है और दिख रहा है कि जो मुझे और ankit को आधी ब्रेड मिल गई है ना, उससे तुझे मिर्ची लग गई है। कोई बात नहीं, हम तेरे को भी दो पीस दे देंगे ब्रेड के, तुझे जितनी बद्दुआएं देनी है ना दे ले, पर तेरे जैसे लोगों की तो बद्दुआ भी नहीं लगती, भगवान सबको देखता है। वेल, अब आप क्या कहेंगे इस पर, हमें कमेंट्स में आप लिख कर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।